हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम दत्ता और आप देख रहे हैं Goutam dutta arts में। आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम Loomis method से किसी भी face का portrait हम लोग इजी मेथड से बना सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप Loomis method से किसी भी portrait का एक face बना सकते हैं एक स्ट्रक्चर से। और इसमें मैंने ये वाला रेफरेंस फ़ोटो यूज़ किया है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने बीबी के वाइन Bhuvan Bam का रेफरेंस फ़ोटो लिया है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे भी मैं दे दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो और इसको आप कंटिन्यू बना सकते हो। और इसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि आप एक स्मॉल स्ट्रक्चर से आप पूरा face को कंप्लीट कर सकते हो। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग एक सर्कल बनाएंगे। यहाँ पर देखिए मैंने एक सर्कल बनाया है। सबसे पहले यहाँ पर पहले सर्कल को मैं कम्प्लीटली सेट कर रहा हूँ। उसके बाद मैं सेंटर में एक लाइन खींचा है। फिर जहाँ तक मेरे को लग रहा है कि मेरा face वहाँ तक है, जहाँ पर लिप्स है वहाँ पर नोज़ है, मैं उस चीज़ का एक मार्क कर ले रहा हूँ। फिर ईयर के लिए वहाँ से सेंटर लाइन, जहाँ मेरे को लग रहा है आइज़ का जो कॉर्नर साइड है, मैं एक सेंटर लाइन ले रहा हूँ। फिर वहाँ से आइज़ के लिए आईब्रो के लिए दो लाइन, उसके नीचे मैं लाइन खींच रहा हूँ। फिर वहीं से ईयर का सेक्शन ले रहा हूँ। फिर इसी तरह मेरा ये face का नॉर्मल स्ट्रक्चर स्टार्ट हो गया। फिर मैं जहाँ पर आइज़ का सेक्शन है वहाँ पर आइज़ बना रहा हूँ। ये थर्ड लाइन है, फर्स्ट से लेके सेकंड और थर्ड लाइन होती है वो आइज़ की सेक्शन की होती है, जो यहाँ पर जैसे मैं आइज़ बना रहा हूँ। और जो उसके ऊपर में जो सेक्शन होता है वो है आईब्रो का सेक्शन, वहाँ पर मैं आईब्रो बना रहा हूँ। ये मेरा रफ ड्राइंग है, बाद में इसको फेयर किया जाएगा। फिर नोज़ के लिए मैं जहाँ पर देख रहा हूँ कि यहाँ पर नोज़ बनाने से पहले सबसे पहले ग्लासेस है, तो यहाँ पर उसी हिसाब से मैंने ग्लासेस को ड्रॉ किया है जो ईयर तक कनेक्ट होगा। तो देखिए जैसे जैसे कंटिन्यू मैं कर रहा हूँ उसी तरह मैं ग्लासेस को भी ड्रॉ कर रहा हूँ। यहाँ पर ये चीज़ मैं रफ ड्रॉ कर रहा हूँ, जैसे जैसे एडजस्टमेंट है फ़ोटो के हिसाब से देखिए कि आपको कैसे कैसे इसको ड्रॉ करना चाहिए। फिर वहाँ पर जहाँ जहाँ शेड मेरे को डार्क लग रहा है तो हल्का हल्का मैं उसको अपने हिसाब से उसको पैटर्न दे रहा हूँ। नोज़ का मैंने एक थर्ड लाइन दिया था, थर्ड लाइन पे मैंने नोज़ को फिर वहाँ से कनेक्ट किया। नोज़ को कनेक्ट करने के बाद फिर वहाँ से नीचे में जो उनका मुस्टैच है, मुस्टैच को वैसे ही मैंने कंप्लीट किया। फिर उसी तरह जहाँ पर मेरा लिप्स का लाइन है वहाँ पर लिप्स किया। ईयर के सेक्शन में हम लोग को जो मैंने सर्कल बनाया था उसी में से उसका सेंटर लाइन है, सेंटर लाइन से आप सेकेंड लाइन पे कन्वर्ट करेंगे। यहाँ पर जैसे जो दाढ़ी का जो सेशन है, जैसे मेरे को लग रहा है वैसे से मैं इसको ड्रॉ कर रहा हूँ रफ में, लेकिन मैक्सिमम मैं हर वीडियो में यही बोलता हूँ कि आप लाइट हैंड से हमेशा ड्रॉ करिए, क्योंकि लाइट हैंड से आप ड्रॉ करोगे जब आप शेडिंग करने जाओगे जिस टाइम पे, उस टाइम पे आपका जो डार्क जो शेड है आप जब मतलब डीपर हैंड से आप यूज़ करोगे तो उससे क्या होगा कि आपका जो शेड के टाइम पे उसका एक रफ बन जाएगा, तो वहाँ पर एक मार्किंग आ जाएगा, तो वहाँ से वो ड्राइंग को ख़राब करेगा। उसी तरह मैंने ईयर को भी कंप्लीट किया है, जहाँ पर जो सेशन मैं आपको पहले बताया था वहाँ से अपडेट करते हुए। अब मेरे को जैसे दिख रहा है वहाँ पर दाढ़ी का सेशन है, तो दाढ़ी को मैं देख रहा हूँ कम्प्लीटली जैसा है वैसे ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ। उसी तरह मैं उनका जो जैकेट है, जैकेट का शेप लेके अब मैं हैंड बनाने के लिए सबसे पहले दो तीन सर्कल बनाऊंगा, उसमें से एक से अपर सर्कल होगा, वहाँ से फिर हैंड का एक पैटर्न बनाऊंगा कि जहाँ जहाँ मेरे को जैसे लगता है एग्जाम्पल के हिसाब से वैसे वैसे मैं हैंड का एक स्ट्रक्चर बनाऊंगा। और उनके एक लाई में एक वॉच है, तो वॉच के लिए एक सर्कल बना के मैंने उसको थोड़ा बहुत चेंजेस करने की कोशिश की है, जिससे ये अपडेट जैसा लगे कि आप नॉर्मली रफ स्केच में मैक्सिमम गलतियाँ होती है, लेकिन बाद में जब आप फेयरिंग करने जाओगे उस चीज़ को आप पैटर्निंग कर सकते। तो इसी तरह यहाँ पर जैकेट में मैं जैसे देख पा रहा हूँ बहुत जगह पे इनका मतलब हल्का हल्का जो शेड है उसके हिसाब से हम शेडिंग तो अभी कर नहीं रहे, अभी इसका रफ ड्राइंग है, तो जहाँ जहाँ मेरे को लग रहा है इसको रफिंग के हिसाब से आप इसको आप कम्प्लीटली आप ऑब्जर्व कीजिए कहाँ कहाँ आपको जैसे आपका रफ ड्राइंग में क्या क्या चीज़ होना चाहिए, क्योंकि इसमें आप गलतियाँ कर सकते हो। ये रफ ड्राइंग में आपका फेयरली जो काम होता है वो रफ ही रफली होता है। और Loomis Method में हम लोग यही करते हैं कि नॉर्मली हम लोग ऑब्जर्व करते हैं कि कैसे कैसे क्या है ड्राइंग कैसा है, उसको हम लोग ऑब्जर्व करके उसको कंटिन्यू रखते हैं। और यहाँ पर देखिए कि आपका जो Loomis Method से आपने जो रफ ड्राइंग है वो सेम टू सेम बन गया है आपके जो रेफरेंस फोटो के हिसाब से। तो इसी तरह आप इसको प्रैक्टिस करिए।
करते हैं ये वीडियो में मैं आपको समझा पाया कि किस तरह आप Loomis Method से किसी भी portrait का face बना सकते हैं। और इसमें मैंने जो जो टेक्निक यूज़ किया है ये नॉर्मल टेक्निक है, आपको एक सर्कल से लेके एक लाइन एक स्ट्रक्चर से बना के एक साइड face का जो ड्रॉ होता है वो ईजिली आप बना सकते हो। इसके आप अगर आप और भी tutorial चाहते हैं तो आप मुझे हम कमेंट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा। अगर आप इस चैनल में न्यू हो तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब करके हमारे चैनल को ग्रो कीजिएगा। तब तक के लिए do practice, take care, thank you so much for watching.